राजदानी जैपुर में एक दरिंदे ने 10 साल की मासूम बच्ची को अपनी हवस का श्रिकार बना दिया छटी कक्षा में पढ़ने वाली ये बालिका अपने परजिनों के साथ सगाई समारों में शरीक होने आई थी और जहां आरोपी ने इस बच्ची को बहला फुसला कर इस वारदात को अंजाम दिया फिलाल बालिका का जेकेलों अस्पताल में उपचार चल रहा है और जहां उसकी हालत खत्रे से बाहर बताई जा रही है और साथी पुलिस भी इस मामले में आरोपी की तलाश कर रही है एडिशनल पुलिस कमिशनर अशोग गुपता ने बताया कि सगाई समारों के आयोजकों से सब ही महमानों की लिस्ट मांगी गई है साथी विडियो रिकॉर्डिंग के आधार पर आरोपी को चिन हित करने के प्रयाज भी लगातार यहाँ पर हैं समारों था और उसमें ये बच्ची चाक्सू की रहने वाली है यहीं जेपर में पढ़ती है छटी क्लास में और वहां पर शादे समारों में जो गाडन है मेरेज गाडन उसमें जो महिना टॉयलेट में ये है तोईलेट करने के लिए गई थी अ फिर कोई कुष पीछे वहां गया है और उसने उसके साथ त्रियास किया है लेकिन अभी तक कोई नामजद नहीं हो पाया है, साधी समारों में तो लोग हैं, उनी में से ही कुई ना कोई साधी कौना चाहिए, लोशी रही सो लोग थे वहाँ पर, नहीं लाएं, पुरुष, अच्छे, सब लातरों, तो हम बराबर इसमें मोनीटरिंग कर रहे हैं, और जो भी होगा, उसके खिलाब कार रहें, हम अच्छी जयके लोओं बख्ती हैं, उसकी इसस्तती हित्रे से बाहर है लात भी य Only ज्यांऽी पायान है, मेरी से महां बात बात– लéके लोओं मा हम स्प्त लोग, तो अच्छी की स्थिटी है